नमश्कार, मेश राशी जुलाई से दिसम्बर दो हजार बाईस कैसी रहेगी धन के इस्तिति? आप सभी की भारी डिमांड पर ये स्पेशल एपिसोड हमने बनाया है सभी मुझे लिखते हैं कि आप हमें ये बताएं कि दिसम्बर तक किस प्रकार से घरे हमारे जीवन को प्रभावित करेंगे धन के रूप में क्या रहेगा आर्थिक रूप से हमें लाव क्या नुकसान होगा तो उस डिमांड को आपकी स्विकार करते हुए मैं ये एक बड़ी भविश्यवानी आज अपनी वीडियो के माध्यम से करने जा रहा हूँ और आपको अवगत कराऊंगा इस आगामी जुलाई से लेके दिसम्बर तक मेश राशी के सभी श्रोता किस रूप में प्रभावित होंगे और सेकेंड हाउस जो धन का होता है परिवार का होता है हमारे धन के संग्रह का होता है वानी का है आख का है नाक का है चेहरे की खूबसूरती का है इतनी तमाम चीजों का इस्थान होता है ये आपको और हमें किस प्रकार से फल देगा ये मैं आज की इस वीडियो में आपसे चर्चा करूँगा तो जुड़े रहिए और वीडियो को पूरा देखिए अंत तक देखिए काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो आज ये रहने वाली है उससे पहले आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं दिनांक 25 से लेकर कि और 30 जून तक मुंबई में उपस्तित रहूँगा आप वहां मुझे कुनली बनवाने के लिए दिखाने के लिए पूजा पाठ वे रतनों के लिए संपर्क कर सकते हैं दोस्तो मेश राशी इस राशी के स्वामी होते हैं मंगल के रहे और जुलाई के महीने में मंगल की जो इस्तिती रहेगे वो बड़ी महदपून है क्योंकि मंगल एक तो अपने ही घर में रहेंगे सबसे पहली बात पूरे महीने रहेंगे पर क्योंकि हमें धन की इस्तिती की बात करनी है और किसी भाव के बारे में आदमें आपसे चर्चा नहीं करूंगा दन के स्वामी बनते हैं शुक्र महराज और शुक्र ग्रहे इस महीने में जुलाई में दिनांक बारा तारीक तक जी हाँ दिनांक बारा तारीक की रात तक अपने ही घर में पैसे पर बैठे हैं बुद्ध के साथ में बैठे हैं तो यह जो बुद्ध की और सूरे की युती है बड़ी जबरदस्त रहेगी बुद्ध की और शुक्र की और ये आपके आर्थिक रूप से सम्रिद्धी के लिए बड़ी अच्छी रहेगी यदि जुलाई के महीने में पहले बारा दिनों में आपको विशेश रूप से कोई आर्थिक लाब पत्रिका के अंदर दिखाई देता है आपको वानी से, संगीत से, आपको अगर स्पोक्स परसन है, पढ़ाने लिखाने का काम है आप ग्लैमर इंडस्ट्री में हैं, आप फिल्म लाइन में हैं, आप कॉस्मेटिक चीजों का काम करते हैं, होटल रेस्टूडेंट लाइन में हैं आपके लिए काफी अच्छे फल यहाँ पर देखने को मिलेंगे और स्वेम आपकी राशी के स्वामी अपने घर में हैं, और फिर मंगल यहाँ पर मजबूत इस्तिती में देखे जाएंगे इसके बाद दिनांग 13 तारिक को आपके धन के स्वामी शुक्र राशी परिवर्तन कर लेंगे और इनका राशी परिवर्तन करके मिथुन में जाना ये जो समय रहेगा आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पर तनापून रह सकता है आपको आर्थिक सम्रिद्धी रुक रुक करके होगी इसलिए दिनांग 13 जुलाई से लेकर और यह जो 6 अगस्थ तक का समय रहेगा इस दोरान आप थोड़ा सा ध्यान रखें सैयम पूर्वा कारे करें जादा हतोत साहित हो करके कोई कारे मत करिएगा ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ बागी पैसा आता रहेगा और सामान निकती से आएगा क्योंकि शुक्र धन को लेकर के किसी शत्रू के गर में नहीं जा रहे हैं जा वो अपने मित्र के गर में रहे हैं यानि कि बुद्ध के गर में तीसरे स्थान में तो आपको अपने दोस्तों से भाई भेनों से financial support मेलेगा यदि आप उनके माद्यम से कोई मदद लेना चाहते हैं तो इसके लावा जो आपकी राशी है मेश इसके स्वामी मंगल दिनांक 10 अगस्त को व्रशव राशी में आ रहे हैं ये एक अच्छी बात है अब 10 अगस्त को मंगल आ जाएंगे पैसे पर अपनी मेश राशी से दूसरे स्थान में तो यहाँ 10 अगस्त से धन की इस्तिती को मंगल समाल लेंगे आपको डेरिंग वर्क से पैसा आएगा आपको आप वानी से उजस्वी हो जाएंगे और परिवार के साथ जरूर थोड़े से आपर मदवेर बनेंगे और जो प्रॉपर धन के स्वामी है आपकी राशी मतलब धन के स्वामी है वो बनते हैं शुक्र ग्रे उनका दिनांग 6 अगस्त को करक राशी में जाना केंद्र में आना शत्रू राशी में आना तो एक तरीके से ये 6 अगस्त से ले करके और 24 सितंबर तक ये 6 अगस्त से ले करके और लगभग लगभवाई मान करके चलिए कि एक महीने लगभग 6 सितंबर तक जो ग्रह गती रहेगी इसमें शुक्र धन की इस्तिती को फ्लैक्चुइट करेंगे उतार चड़ा में ले कर कि आएंगे पर जैसा मैंने बोला कि मंगल आपके पैसे पर बैठे हैं तो वो काफी हर तक समाल लेंगे अब यहाँ पर परिस्तितियां बदल जाएंगे और वो दिनांग छे सितंबर को बदलेंगे सिंग राशी में जाने से आपके धन के स्वामी शुक्र है जब त्रिकोन मे आएंगे पंचम भाव के उपर आएंगे आएंगे जरूर सतुराशी में पर फिफ्थ हाउस में आ रहे हैं और पंचम भाव भी पैसे का होता है तो यहाँ आने से यह आपके लिए परिस्तितियों को पॉजिटिव कर देंगे यहाँ भी आपको पैसा मिलेगा तो एक 6 सितं से ले करके और 24 सितंबर तक का जो समय रहेगा यह भी आपके लिए काफी उन्नती वर्दक रहेगा धन के इस्तिती के दरिश्टिकोंड से अच्छा रहेगा यह मैं आपको कहना चाहता हूँ एक चीज और है जिसका आपको विशेश रूप से ध्यान रखना है वो यह कि 24 सि सितंबर को आपके धन के स्वामी शुक्र गहे नीच के हो जाएंगे रात को 9 बच के 3 मिनट पर अब यहां पर इनका नीच होना और वो भी 6,000 में होना और बुद्ध की साथ में युती रहेगी और पैसे को ले करके शुक्र का नीच होना तो एक यह नीच भंग राजयोग बनेगा यह नीच भंग राजयोग अच्छा होता है पर बिमारियों पर पैसा खर्चोगा तो यह जो महीना रहेगा इसमें आपके लिए मिला जुला सा धान आएगा जो मैंने आपको तारीक बताई 24 सितंबर से ले करके और 18 अक्टूबर तक इस समय में आपको विशेश र पाग नीच भंग राजयोग बन रहा और राजबंग नीच भंग राजयोग पैसे के लिए अच्छा होता है इसलिए बहुत ज्यादा डेंजरस सिचेशन तो नहीं बनेगी पर फिर भी आपको यह थोड़ा सा ध्यान लखना पड़ेगा आपके लिए जो सबसे उत्तम समय वो है 18 अक्टूबर से लेकर और 11 नवंबर तक यह जो समय है आपके लिए विशेश फलदाई है जी हाँ इस दोरान शुक्र ग्रे धन भाब के स्वामी हो करके सब्तम भाब पर आ जाएंगे और सब्तम भाब में उनकी युती बनेगी केतू के साथ में तो यह जो शुक्र क युती बनेगी केतू के साथ यह युती आपके लिए काफी लाप परद रहेगी यह मैं आपसे कह देना चाहता हूं तो यह समय ऐसा है जिसमें आपको जबरदस्त गेन होगा और वो भी 11 नवंबर तक होगा इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि आपको जो भी बड़ा काम करना ह आपको लगता है तो वो इस दोरान करिएगा इसके बाद आपके धन भाव के स्वामी शुक्र गरहे ग्यारा नवंबर को चले जाएंगे वरिश्चिक राशी में और वहभी अस्टम भाव पर अब अस्टम में इनके जाने से ये फिर एक बार धन की इस्तिती को गड़वर क करने की भूमिका में आ जाएंगे और ये फिर पांच दिसंबर तक समय आपका ऐसा ही चलेगा जिसमें वरिश्चिक राशी अस्टम भाव पर इनका गोचर हो जाएगा ऐसे इस्तिती में आपको फिर सोच समझ करके पैसा खर्च करना है बिमारियों पर धन खर्च होगा इन इस टाइम पर आपके धन के सोवमी भाग्य इस्तान पर आ जाएंगे और भाग्य के घर में भी मजबूत इस्तिती में होंगे और यहां पर अगर धनका सोवमी भाग्य में आ जाए तो भाग्य के अनुरूप पैसा दे देता है ऐसा एक फलिजोतिश के नियम अनुसार फल क्या आता है तो मैं कह सकता हूँ बिलकुल नी संकोज बाप से कि आपके लिए परिस्तितियां काफी फेवरेबल हैं पॉजिटिव हैं इसमें किसी प्रकार का कोई दोमत नहीं है अब जो यहाँ पर में अच्छा फल निकल के आ रहा है वो तब आ रहा है जब सूरे सिंग सबराशी में होंगे शुकर طula में होंगे शुकर धनू में होंगे यानि की सब्टम भापर नवं भापर पन्चंभापर और जुलाई के महिने के पहले बारा दिन ये भी आपके लिए विशेश रूप से आर्थिक समर्दी रेकर कर कि आने वाले रहेंगे दोस्तों यह दिखाने पूजा पाठ वे रतनों के लिए संपर्क करें 98-9988-433-7011-805461 आप सभी के लिए एक खुशकवरी जोतिश अचारे मानविंदर रावजी 25 से 30 जून मुंबई में रहेंगे